मुस्कुराता हुआ व्यक्ति किसे अच्छा नहीं लगता है लेकिन आत्म विश्वास के साथ मुस्कुराने के लिए दातों में जमक, उनका दुरुस्त और मसुडों का स्वस्थ होना बहुत जरूरी है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आज हमारे पास हजारों तरह के टूथपेस्ट मौजूद है लेकिन दातों और मसुडों की परिशानियों में कमी नहीं आई है उल्टा बड़ी है क्यों? इसकी वज़ा क्या है? वज़ा है टूथपेस्ट में उपलब्ध केमिकल्स जैसे की सोडियम लॉरल सालफेट, फ्लोराइड और कई टूथपेस्ट में तो हड्डियों का चूरा भी मिलाया जा रहा है ये सारी चीजे स्टो पॉइजन का काम करती है जिससे हमारे दातों के स्वास्थ में व्रिद्धी की जगा कमी आती है प्राचीन समय में लोगों को दातों की समस्या का सामना नहीं करना पड़ता था क्योंकि वो लोग अलग-अलग वनस्पतियों की दातून का प्रयोग करते थे क्या आप सोच रहे हैं कि आप दातून के महत्व से भरपूर टूथपेस्ट को कैसे ढूंडे? सूपर बी ने आयूरवेद और दातून के महत्व को ध्यान में रखते हुए प्रपॉलिस टूथपेस्ट का निर्मान किया है, जिसके प्राकृतिक और आयूरवेदिक प्रॉपर्टीज के साथ साथ प्रपॉलिस की खूबिया भी उपलब्ध हैं। प्रपॉलिस जो एक प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला अंटी बैक्टीरियल, अंटी फंगल, अंटी वाइरल, अंटी इन्फलेमेटरी और अंटी सेप्टिक पधार्थ है, जो मुँ सम्मंधी सभी रोगों और तकलीफों की रोख थाम करता है। प्रपॉलिस उच्च रोग प्रतिरोधक शमता युक्त एक प्राकृतिक उत्पाद है, जिसे मधुमक्खी के छत्ते से प्राप्त किया जाता है, ये पूर्णियता जेविक है, और किसी भी तरह से हानी कारक नहीं होता है, और जिसके चमतकारिक गुणों को पूरा मानता है और प्रमानित करता है, हमारे देश में प्राचीन समय से ही प्रपॉलिस का इस्तेमाल घाव को ठीक करने, दातों और मसूडों की देखभाल में दंत मंजन को बनाने में, दातों को कीडों से बचाने, खोकले दातों को सही करने, दातों की अतिसमवेदन शीलता को ख साही के फूल, एम्बोलिया राइब्स, हल्दी और लोध्र जैसे आयूरवेदिक तत्व का प्रयोग किया गया है। सूपर भी प्रपॉलिस टूथपेस्ट पूर्ण स्वदेशी प्राकृतिक आयूरवेदिक और पूरी तरह से सुरक्षित टूथपेस्ट है। और हर उम्र के व्यक्ति एवं बच्चों के दांतों और मसूडों के लिए किसी वर्दान से कम नहीं है। रिसर्ट से पता चला है कि प्रपॉलिस यूग टूथपेस्ट ज्यादा बहतर होते हैं। ये मूँ से समंदित रोगों के उपचार और रोगथाम के लिए सबसे बहतर है। ये पाईरिया, कैविटीज, प्लाक, मूँ की दुरगंद को खतम करता है और दातों को सुन्दर, मसूडों को स्वस्थ बनाता है। ये मूँ बनाता है।